Hello friends, welcome to my YouTube channel Large Animal Vet. आज हम बात करेंगे पशुओं में होने वाले एब्सेस के बारे में। एब्सेस जो है वो हमें हर किसी एनिमल्स में देखने को मिलता है, जैसे कि चाहे वो गाय हो, भैंस हो, घोड़ा हो, बैल हो, कुत्ता, बिल्ली, जो भी एनिमल्स होते हैं तो उनमें ये कॉमन प्रॉब्लम हमें एब्सेस का देखने को मिलता है। और एब्सेस जो होता है वो बॉडी के किसी भी पार्ट में हो सकता है और किसी भी पशुओं में हो सकता है। तो एब्सेस एक्चुअली क्या होता है, जो उसके अंदर पस भरा होता है तो वो पस क्या होता है, एब्सेस क्यों फॉर्मेशन होता है, तो इसके ही बारे में आज हम बात करेंगे। इसके बाद हम बात करेंगे कि एब्सेस का ट्रीटमेंट हमें कैसा करना है। अगर एब्सेस इमेच्योर है तो क्या करना है, एब्सेस मैच्योर हो गया तो फिर क्या करना है, तो इसी के बारे में आज हम विस्तार से चर्चा करेंगे। लेकिन उससे पहले अगर आप मेरे चैनल से नए जुड़े हैं या अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। साथ में बेल वाला आइकन दबाकर ऑल वाला ऑप्शन भी चुनें ताकि भविष्य में आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय समय पर मिलती रहे। तो सबसे पहले हम जानते हैं कि एब्सेस आखिर होता क्या है। तो सिंपल लैंग्वेज में अगर कहें तो बॉडी में कहीं पर भी किसी भी जगह पर एक पॉकेट बन जाता है और जिसके अंदर पस जमा हो जाता है, फ्लूइड जमा हो जाता है, उस फ्लूइड को ही हम पस कहते हैं। तो आखिर वहाँ पर पस जमा क्यों होता है? तो वहाँ पर जो इन्फेक्शन होता है तो उस इन्फेक्शन को बॉडी का जो रिस्पॉन्स होता है तो वो वहाँ पर बॉडी जो है जहाँ इन्फेक्शन हो जाता है तो वहाँ पर जो वाइट ब्लड सेल्स होती है तो उसको वहाँ पर भेजती है, तो उस इन्फेक्शन को ख़त्म करने के लिए जिसको फैगोसाइटोसिस कहते हैं, तो वहाँ पर जो है इन्फेक्शन ख़त्म करते समय जो वाइट ब्लड सेल्स है वहाँ पर वो भी मर जाती है। तो आखिर पस होता क्या है, उसमें उसका जो कंटेंट होता है, मतलब पस किस चीज़ से बनता है। तो पस जो है जो वहाँ पर मैक्रोफेजेस होते हैं तो वो जब वहाँ पर मर जाते हैं तो वो मरे हुए जो वाइट ब्लड सेल्स है, मरा हुआ बैक्टीरिया या जो फंगस है जिसका इन्फेक्शन वहाँ पर हुआ था तो वो है, और जो डेड टिश्यू हो जाते हैं, तो ये जो कॉम्बिनेशन होता है, यानी कि जो वाइट ब्लड सेल्स होते हैं, डेड टिश्यूज़ होते हैं और बैक्टीरिया या फिर जो भी फंगस होता है तो वो डेड हो जाते हैं। तो वो लिक्विफाई हो जाते हैं और वही होता है पस, जो कि जो कि बॉडी टिश्यूज़ के अंदर एक्यूमुलेट हो जाता है और वहाँ पर गांठ बन जाती है, तो जिसे हम एब्सेस कहते हैं। तो एब्सेस जो है वो पशुओं में मैच्योर भी हो सकता है, इमैच्योर भी हो सकता है। जब इनिशियल स्टेज होती है, शुरुआती स्टेज में वहाँ पर वो मैच्योर नहीं होता है। तो ऐसे केसेस में हमें क्या करना होता है कि जब एब्सेस मैच्योर नहीं होता है तो वहाँ पर हम हॉट फोमेंटेशन कर सकते हैं, यानी कि गर्म पानी से या गर्म कपड़े से उसको, उसकी जो है वो हम सिकाई कर सकते हैं। तो उससे क्या होगा कि जो एब्सेस है वो जल्दी से मैच्योर होने में मदद होगी। या फिर उसकी जगह हम, जैसा कि आप स्क्रीन पर आयोडेक्स देख रहे हैं, तो उस एब्सेस पर, उस गांठ पर हम वहाँ पर आयोडेक्स अच्छी तरह से लगा देना है जब तक कि वो डिसअपियर नहीं हो जाता। उसके बाद उसको गर्म कपड़े से या गर्म पानी से सेकना है। तो ये अगर हम ऐसा दो तीन दिन करते हैं तो वो जल्दी से मैच्योर हो जाता है। या फिर जो आयोडीन आयोनमेंट आते हैं तो उसको लगाने से भी वो मैच्योर हो जाता है और उसके बाद हमें उसको इंसिजन लेके ड्रेन करना पड़ता है। जो इमेच्योर एब्सेस होता है उसको अगर हम प्रेस करके देखते हैं तो वो हमें हार्ड लगता है, वो बिल्कुल भी नर्म नहीं होता है और वो पेनफुल भी होता है, हॉट भी होता है। लेकिन जब एब्सेस मैच्योर हो जाता है तो वहाँ पर अगर हम प्रेस करके देखते हैं तो वो हमें बहुत ही सॉफ्ट लगता है। और अगर हम वहाँ पर सेंटेसिस करते हैं, यानी कि अगर हम वहाँ पर निडल इंसर्ट करके देखते हैं तो वहाँ से सीधा पस आने लगता है। जबकि इमेच्योर एब्सेस में क्या होता है, अगर हम वहाँ पर सेंटेसिस करते हैं, यानी कि वहाँ पर निडल इंसर्ट करके देखते हैं तो वहाँ से ब्लड निकलेगा। तो हमें कभी भी जो इमेच्योर होता है एब्सेस वहाँ पर इंसिजन नहीं लेना है, उसको पहले मैच्योर करना है, चाहे फिर वो जैसे कि हम आयोडेक्स का वहाँ पर अप्लीकेशन कर सकते हैं, आयोडीन आयोनमेंट का भी वहाँ पर अप्लीकेशन कर सकते हैं और उसके साथ हॉट फोमेंटेशन कर सकते हैं, तो इससे एब्सेस जल्दी मैच्योर हो जाएगा। उसके बाद ही हमें वहाँ पर इंसिजन लेना है। तो सबसे पहले हमें क्या करना है कि वहाँ पर जब हम इंसिजन लेते हैं तो हमें वहाँ पर लिग्नोकेन लोकली लगाना होगा। जो वहाँ पर हेयर्स होते हैं, बाल होते हैं, उसकी शेविंग करनी है, उसको अच्छे से एंटीसेप्टिक लोशन से साफ़ करना है। उसके बाद हमें वहाँ पर इंसिजन लेना है। तो इंसिजन जो है तो कभी-कभी जो एब्सेस होता है उसको सेंटर में पॉइंट होता है जहाँ से वो रप्चर हो जाता है, तो वहाँ पर हम इंसिजन ले सकते हैं या फिर जो नीचे की तरफ की साइड होती है एब्सेस की तो वहाँ पर हम इंसिजन ले सकते हैं। तो उससे क्या होगा कि जो पस है वो पूरी तरह से वहाँ से ड्रेन हो जाएगा। पस जो है वो नॉर्मली येलोविश कलर का, वाइटिश कलर का होता है, लेकिन और ग्रीनिश कलर का भी हो सकता है, लेकिन उसको यूजुअली जो है वो कोई भी ऑर्डर नहीं होती, यानी कि उसकी कोई भी बदबू नहीं आती है। जब वहाँ पर बैड ऑर्डर आती है, यानी कि जो बदबू आती है, तो उसका मतलब होता है कि वहाँ पर सीवियर जो है वो इन्फेक्शन हुआ है, तो वहाँ पर हमें खास ध्यान देने की ज़रूरत होती है। तो ऐसे सिचुएशन में हमें वहाँ पर जो एंटीबायोटिक होते हैं वो कम से कम तीन से पाँच दिन लगाने होते हैं। तो जनरली हम जब एब्सेस का treatment करते हैं, वहाँ पर इंसिजन लेते हैं, तो उसके बाद हमें जो अंदर पायोजेनिक मेम्ब्रेन बना होता है उसको डिस्ट्रॉय करना होता है, तो वहाँ पर हम टिंचर आयोडीन का गॉज बनाकर उसके अंदर रख देते हैं ताकि जो पायोजेनिक मेम्ब्रेन है वो डिस्ट्रॉय हो जाए। तो इसके साथ साथ जो हमें मेडिसिन देनी होती है तो हम वहाँ पर तीन से पाँच दिन तक एंटीबायोटिक का उपयोग कर सकते हैं। वहाँ पर आप टाइलोसिन भी यूज़ कर सकते हैं, वहाँ पर आप सेफ्टी ऑफर भी यूज़ कर सकते हैं। इसके साथ साथ जो non steroid anti inflammatory drugs होते हैं उसको भी हमें कम से कम तीन दिन वहाँ पर देना है। इसके साथ साथ जैसे कि आप ये स्क्रीन पर देख रहे हैं, ये नियोस्पोरिन पाउडर, इसका भी हम वहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इस तरह से अगर हम एब्सेस की treatment करते हैं तो पशु को जल्दी रिकवर होने में मदद मिलेगी। तो मेरे साथ बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।